गुन मॉरिंग साथियों, नमस्कार, प्रडाम, सच्रिकार, आदावर्ष, मैं डाक्टर संतोसिला कमल, आज आपके सामने एक उच्च कोटी का पार्ट लेकर पस्तित हुआ हैं, जिसके लेखक हमारी राम व्रक्ष बेनी पुरी जी हैं, और इनकी लेखनी में ऐसा जादू है कि वाहे आडमनों कर व्रोत किस तरह से करते हैं, कवीर पंथ को किस तरह से बढ़ावा देते हैं, इनकी पात्रों में सजीव हो उटता है, तो आपको बताएंगे कि किस तरह से बाल गुबिन भगर अपने वाहे आडमनों से किस तरह से दूर रहता है, और लोगों को भी की प्रणा देता है तो बालगुविन भगत रेखा शित्र के माध्यम से लेखक से वेनिप्रसाद रामरक्ष वेनि पूरी रामरक्ष वेनिपूरी जीने एक ऐसे विलक्षों शरित्र गाउद घाटिन किया है जो मनुस्यता लोग संस्कृत और सामुविक चेतना का प्रतीक है वेश भुसा या वाहे अनुस्ठानों से कोई सन्यासी नहीं होता है सन्यास का आधार जीवन की मानुवी सरोकार होते हैं बाल गुविन भगत इसी आधार पर लेखक को सन्यासी लगते हैं यह पाठ सामाजिक रूडियों पर भी प्रहर करता है इस रेखा शित्र की एक विसेश्टा यह है कि बाल गुविन भगत के माद्यम से ग्रामेड जीवन की सजीव च्छाकी देखनों को मिलते हैं आई जानी बाल गुविन भगत के बारे थोड़ा थोड़ा आपको जो मुख्य कर द्यांस हैं उनको मैं आप परहूंगा और उसके बाद प्रस्तों उत्तर बताऊंगा पाठ में आई हुई कठिन शब्दों का काठिन निवारण करूँगा बाल गुविन भगत मजोले कद के गोरे चिठे आदमी थे साठ से उपर के ही हुँगे बाल पक गए थे लंबी दाड़ी या जटा जूट तो नहीं रखते थे किन्तों हमेशा उनका चेहरा सफेद बालों से ही जगमग किये रहता कपड़े बिलकुल कम पहें थे कमर में एक लंगोटी मात्र और सिर में कवीर पंथियों की सी कनफटी तोपी जब जड़ा आता एक काली कमली उपर से उड़े रहते मस्तक पर हमेशा चमकता हुआ रामानंदी चन्दन जो नाक की एक छोड से ही औरतों के टीके की तरह शुर और होता और गले में तुलसी की जड़ों की एक बेडौल माला बामे रहते उपर से उपर की तस्वीर से ये नहीं माना जाए कि बाल गोविन भगत साली थे नहीं बिलकुल ग्रहस्त उनकी ग्रहनी की तो मुझे याद नहीं उनके बेटी और पतवु को तो मैंने देखा था थोड़ी खेती वाड़ी भी थी एक अच्छा साप सुथरा मकान भी था किन्तु खेती वाड़ी करते परिवार रखते भी बाल गोविन भगत सादु थे सादु की सब परिवाशाओं में खरे उतरने वाले कबीर को सहाब मामते थे उन्हीं के गीतों को गाते उन्हीं के किसी से खाम खा जगडा मोलने थे, किसी की चीज न छूते न बिना पूछे बेवहार मेला थे, इस नियम को कभी-कभी इतनी बारिकी तक ले जाती कि लोगों को कौतुहल होता, कभी-कभी वे दूसरे की खेत में, कभी वे दूसरे की खेत में शौच के लिए भी नहीं बढ़ थे, वे ग्रहस्त थे, लेकिन उनकी सब चीज साहब की थी, जो कुछ खेती में पैदा होता, सिर पर लाद कर पहले उसे साहब की दरवार में ले जाती, जो उनकी घर से चार कुछ दूर पर था, एक कभीर रुपन थी, मठ से मतनब, वे दरवार में भेट रूप रख लिया जाकर प्रशाद रूप में जो उन्हें मिलता, उसे घर लाती और उसी से घर चलाती, बाल गुविन भगत के चोतरफा, ग्रामिल शेत्र, धान की रूपनी और उनका बेटा और उनकी पतोहू, पुत्रवधू, इसकी चोतरफा, बारिस का मौसम और साउन भादों की बारिस जिसमें की धान की रोपनी की जाती है, ये ग्रामिल परिवीश का अनुपम उदारनों और अनुपम व्याख्या, कवी मलेखप, राम रक्ष, वेनी पुरी जिके शब्दों में आप देखेंगे, पार्ट पूरे इसी तरह से भरा पड़ा है, सामा जिक वाहे आडबरों से दूर बालगुविन भगत जी अपने कवीर को सहाब मानते थे और उनके बताये गए नियों पर अक्षर सहाब चलते थे, एक बार इनका बीटा बीमार हुआ और उसका स्वर्गवास हो गया, तो उस बेटे के शो के चोतरफा ये खंजली बजाती थे और लोगों को कहते थे जस्न मनाईगे और इसके बाद जस्न मनाने के बाद उस बेटे की शव को अपने पतोह, अपने पुत्रवद्व से मुखागने दिलवाते हैं, ये सामाजिक रोणियों पर प्रहर करते हैं और कहते हैं कि बेटा और बेटी एक समाने, जब बेटा का स्वर्गवास हो जाता ह तो आदेशात्मा भासा में बालगुविन भगत जी अपने पतोह, पुत्रवद्व से कहते हैं कि चली जा यहां से, क्यों तेरा जीवन अभी आगे बाकी है, मेरे फिकर छोड़ो, मैं किसी तरह से जी लूँगा, लेकिन पतोह, पुत्रवद्व भी इतनी शालीन है, इतनी बुड़े ससुर जी को छोड़ना नहीं चाहते हैं, लेकिन चूंकि आदेश है, और आदेशात्मा भासा का बालगुविन भगत जी इसलिए प्रयोग करते हैं, ताकि पुत्रवद्व को का चीवन सुख में बीते, दूसरी उसकी शादी हो जाए, और अपने बाल बच्चो के साथ सुखी और प्रसंद हो करके आगे का जीवन पहतीत करें, तो पुत्रवद्व के मैं के वाले आते हैं, उनके साथ पुत्रवद्व को सहर से चले जाते हैं, और आखिर में बाल गुविन भगत अपनी क्रिया कर्म पर डटे रहते हैं, और आखिर तक कबीर पंती भज जन गाते हैं, और एक दिन वो सुबह सुबह भजन नहीं गाए, तो लोगों ने समझा तरह देखें क्या है, तो देखा कि उनका क्या था, कि उनका बिल्कुल शाओ निश्चेष्ट पड़ा हुआ था, और माला करा एक एक ताना भिखरा हुआ था, भोर में लोगों ने गी प्रोर्तक ने ये कवीरपंद को अपनाया है, और कवीरपंद ही कैसा है, निर्गुण प्रम्भ ग्यानास्राई साखा की प्रोर्तक संथ शुरो मने कवीरदास जी ने वाहे अडम्मरों को जड़ से मिटाने का आवान किया था, और कहा था ही, समाच हिंदू मुए राम कई, मुसल्मान रहिमाना, और आपस में दो लड़े मरत हैं, मरं कोई ना चाना, ये धर्म, ये जात, सब्वेर्थ हैं, और इसलिए कहते हैं, प्रेम मार्ग पर चलो, आपस में प्रेम सद्भाव सेसुता की साथ लोगों के साथ पेश आईए, यही जीवन का आधार होना आईए जरा प्रशनुक्तर करनें, बालगोविन भगत ने, बालगोविन भगत से जुड़ी ग्रहस्त, बालगोविन भगत खेटी वाड़ी से जुड़ी ग्रहस्त, बालगोविन भगत अपनी किन चारित्रिक विशेष्ताओं की करण साथ केळाते थे इमानदार करमठ और अपनी नियम धरम पर चलने वाले, कवीर पंथ वाय अडंबर को न मानने वाले, अपनी सबी अपनी करणी से अपनी खंजली से सबका मन मोह लेने वाले आईसी चारित्र विसेस्ताई रखने के कारण बाल गुविन भगत ग्रहस्त होते वेवी शाद्युक परमपरामी खरे उतर दे भगत की पुत्रवधुने अकेले क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी क्यों बाल गुविन भगत का शरीर जरजर हो चुका था प्रद्धावस्ता थी और उनको देखरे करने वाला वहां कोई नहीं था पुत्रवधु ही उनकी देखरिक करती थी क्योंकि उनका पुत्र का स्वर्गवास हो चुका था इसलिए उनकी पुत्रवधु बालगोविन भगत को अकेला नहीं छोड़ना चाहिती थी भगत ने अपने बेटे की मरत पर अपनी भावनाएं किस तरह व्यक्त की सव को जवीन पर लिटा कर सफेद लिवास में पहना कर चौतरवा फूल लगकर और कवीर पंथी भजन गाती थी और सब को कहती थी शोग मत करो ये हमारे कुत्र की आत्मा परमात्मा में विलिवन हो ग और खंजली पर गीत कविर पंथी गीत गाती थी इस तरह ऐसे उन्होंने और दूसरी चीज क्या कि अपने पुत्र वदू से ही अपने पुत्र को मुखागने दिलाई थी जो कि सामाजिक रोणियों पर प्रहर का कार करती है भगत की व्यक्तित और उनकी वेश भुशा का अ हुए थे शेरीर पर कम से कम कबड़े पहनते थे और एक लंगोटी पहने रहते थे सर्दी के दिनों में केवल कंबल एक छोचा सा उड़े रहते थे हाथों में खंजली रखते थे और कबीर बंती भजन गाया करते थी बाल गुविन भगत की दिन चर्या लोगों के अचरत क का कारण क्यों थी क्यों क्योंकि वे इतने नियम धर्म के पक्के थी कि रोज सुबह गंगा जी का इसनान करना और उसके बाद ही नास्ता करना लोगों को अपजागरूप करना वाहे अड़म्रों के खिलाफ लोगों को समझाना और एक नियम पर चलने का सिध्धान जीवन जीने का सिध्धान बताया कि किसी की चीज बिना पूछे छुना नहीं चाहिए किसी के साथ अनरगल प्रलाव नहीं करना चाहिए हर किसी से सद्भाव प्रेम सेंसरता से पेश आना चाहिए और सबके साथ आत्मिता रखनी चाहिए, इसलिए उनकी ऐसी दिन चर्या थी कि वो सौच के लिए भी कभी किसी के खेट में नहीं आती थी, ऐसा नियम बना रखा था, कि जिससे लोगों में वैमनस पैदा नहों, बुराई पैदा नहों, इसलिए उनका जो दिन चर्या है, लोगों को अचरने डालती पाठ की आधार पर बालगुविन भगत की मदुर्ग गयन की विशेस्ताई लिखी देखिए बालगुविन भगत चूंकि कबीरपंती थी और देखिए कबीरपंती वजन है मुको कहां ठूडे बंदी मैं तो तेरी पास में ना तो मैं कौनों क्रिया करम में ना ही जोग बैरा खोजी हुए तुड़ते मिलियों फल्वर की तलास में और कहते थी जब सामन आता था तो कीड़ गाते थे गोदी में पीयवा चमक उठे सकहिया चिहुप उठे न हाँ पीया तो गोद में ही है किन्तों मैं समझती है वैं अकेली है चमक उठती है चिहों को उठती है उसी भरी बादनों की बादनों वाली हादों की राद में उनका ये गाना अधिरी में कस्तमात उतने वाली पजली की तरह कौन जाता था किसने किसे न चौका दीता अरे अब सारा संसार निस्त अब्धता में सोया है बाल गुर्मिन भगत का संगी चाग रहा है गाना है तेरी गठरी में लागा चोर मुसाफिर जाग जरा ये कविरदास ची भजन गाते थे इससे इनकी जो व्यक्तियत जो चरीत रहे उसका गाटन होता है और इनके मधुर गायन की विस्ताएं प्रकट होती है कुछ मारमिक प्रसंगों के आधार पर ये दिखाई देता है कि बाल गुमिन भगत प्रचलित सामाजिक मानेताओं को नहीं मानते हैं पाठ के आधार पर उन प्रसंगों का उलेख कीजिए जब रूडवादी समाज है और रूडवादी समाज को वो जड़ से मिटाना चाहते थी और इस जड़ को मिटाने के लिए कबीर पंथ गुरुबनाना संदर विदास की वाणियां भहुत प्रहवी हैं यह आप देखना चाहें कि सामजी खरूणियां क्या क्या हैं पुत्र पाना मनुष्य भारती समाज में उच्छ पूट का माना जाता है और यह माना जाता है कि पुत्र को जो या जो पुत्र की जो मुखागनी देगा वो कोई उसका पितास्री देगा या पितास्री की जो कि रोड़ों परांथ वह बेटा देगा देकिन यहां एक प्रसंग है जिसमें की बालगविन भगतजी का पुत्र का स्वरगवास हो जाता हैं और स्वैमगा बालगविन भगतज ना दे कर hogy उस सामयृटी पर प्रहार करते हैं और ल' उसको मुखाग्य अपनी पुत्रवथू से छिलाती हैं. तूसरे चीज कीसी देवी देवता को नहीं मानते थे, केबल कभीर सहाब को मानते थे, उन्हें की समर्वित करتी थे- अपना सारा खेटी में जू उपाजोती थे, उसको ले जाकर कभीर मठ में राकती थे और महाप्रसाद की रूप में जो भी लाती थी उससे अपनी घर क्राश दी चलाते थी ऐसे उनकी वेक्तितो था ऐसे उनकी जो मार्मिक प्रसंग थी धान की रूपाई के समय समुची माहुल को भगत की सुर लहरियां किस तरह चमतकरत कर देती थी उस माहुल का शब्द चिक्तना प्रस्थूट करिए सावन भादों में बारिष खुब होती है और उससे में धान की रूपनी होती है थान खेतों में रोपा जाता है लगाया जाता है उसकी पौद लगाया जाती है तो उस समय बाल गोविन मगत गाती थे क्या गाती थे गोदी में प्यवा चहक उठी सक्या तो इस तरह से जब भजन लहरी उनकी शुरू होती थी तो अच्छे अच्छे लोग प्रके गीतों की प्रसंसा करते थे और थान की रोपाई करने में एक अलग ही आनंद आ जाता था गतवीदी नमबर एक पाट के आदार पर बताएं कि बाल गोविन मगत की कवीर पर सुरुद्धा किन किन रोपों में प्रकट वी है गतवीदी नमबर दो आपकी द्रस्ट में मगत की कवीर पर अगाज सुरुद्धा कि क्या करण रहे होंगे गाउं का सामाजिक सांस्क्रतिक परवीश असाड़क चरती उल्लास से क्यों भड़ जाता है उपर की तस्वीर से ये नहीं माना जाए कि बालगुविन भगत सादु थी क्या सादु की पहिचान पहनावे की आधार पर की जानी चाहिए आप किन आधारों पर ये सुनिशित करेंगी कि अमुक जक्ती सादु है गत्विदी नमबर चार गत्विदी नमबर पाँच मुव और प्रेम में अंतर होता है अगत की जीवन की किस गटना की आधार पर इस कथन का सच सिद्ध करेंगे गत्विदी नमबर चह इस पाठ में आये कोई दस क्रिया विसेशन चाट कर लिखी और उनकी भेड़ भी संग्रे कर एक अलबम तयार कीजिए नेक्स्ट गत्विदी पाठ में आई पाठ में असाल भादों माल्ग आज में विक्रम संबत करेंडर के मासों की नाम आई है यह करेंडर किस मास से आरम होता है महिनों के सुची तयार कीजिए कार्थि के आते ये भगत प्रभाती गाया कहते प्रभाईवी प्रभाती गायन का संकलन कीजिए और उनके संगीत में प्रस्तुत कीजिए इस पाठ में जो ग्राम में संस्ग्रत की जलक मिलती है वे आपके आसपास के वात्रवन में कैसे भिन्ने बताएं सब्द संब्दा शब्दार्थ दिखिए मन्होली ना बहुत बड़ा नम्हों छोटा कमली कमल पतोवू पुत्रवदू पुत्रके स्त्रे रोपनी धान की रोपाई कलेवा सवेरे का जल्पान पुरवाई पूरप की ओर से बैने वाली हवा अधरतिया आधी रात खंजडी डफली की धंका परंत आकारमों से छोटा एक वादे अंत्र न कोदा कम बुद्धिवाला संबल सहरा ने कि प्रभातियां मुक्रूप से बच्चों को जगाने के लिए गाई जाती है प्रभातियों का जागन गीतों में किवल सुकुम और भावना ही नहीं वरन वेड़ता साहस और सा की बातां भी की जाती है क वियो ने प्रभातियों में राष्टी चितना और वकास की भावना को फिरवने के प्रभा प्रयास किया वेर तुम बढ़े चरो धिल्ध् critics तुम बढ़े चलो सामने पहाडों सिंग की दार तुम' निडॉर दतु है तुम्ने ड़ अले थ हटो हूं नहीं वेर तुम पलकें खोलो रैन सिरानी बाबा चले खेट को हल ले सकियां भरती पानी बहुएं घरगर च्छाच गुलोती गाती गीप मथानी चर्थे के संग गुनगुन करती सूत काती नानी मंगल गाती चील चिरया अम अस्मान फहरानी रोम रोम में रमी लाडली जीवन जियोत सुवानी आलस छोडू ठू न सुखरे मैं तब मोल विकानी पलकें खोलो हे कल्यानी ये दिखिए एक पर बाती मैंने आप पुशने पाठ की कुछ अंस बताएं और सब्दार्थ बताएं गत्वी दियां बताएं प्रस्न कोस भी बतायां आप बने लिए हमारे सब बहुत बहुत धन्यवाद बेंग विद्मी बाल गुविन बगत पाठ के साथ मैं डाक्टर संतु सिनल कमल तेंक्यू बेले मत